कि आपको सुनाई भी दे रहा होगा क्योंकि मेरे पती देव अभी उनसे अच्छे से उससे बात नहीं कर रहा है तो मैं बोलती हूं कि देव अगर पापा को अच्छा नहीं लग रहा है तो आप मत करो बात बेटू कि देव को थोड़ी बाते करते हैं तो यहां पर मैं आप लोग को बता दू कि कुछ मैंने फैसला लिया है जो कि आज मैंने आप लोगों से शेयर किया है और अगर आप मेरे इस फैसले से सहमत हैं अच्छा लग रहा है तो आप जरूब बताएगा कि कि देखें कुछ चीजें हैं जो मैं अकेले तो मिर्ना ले लेती हूं पर मुझे आज लग रहा है कि आप लोगों को बताने इसी ज़्यादा जरूरी है आप लोगों से पूछने ज़्यादा जरूरी है तो चलिए हम अपने यहां पर ब्लॉग की सुरुवात तो हमने किया ही दी है और यहां पर मैं बता दू कपड़े में जमा रही थी अभी इन से मैं अपने आपको भी बीजी रख रही हूं एक्चली मैं इनके पास तो थी ही थोड़ी दिर पहले थी तो पर मैंने जब अब मुझे नहीं कर रहा है तो वी मुझे से बात ही कर रहा है तो मैं जब सरे बात कर GIRं क्यों करके चांखा हुए यह चाहता है और जो आपसमें लोग होते है नहीं ज़्यादा तर रहत चीज़े हैं और यहां यहां पर मैं को आज कονफिता कर रही थी यह पर मैंने देब को एक्षली बोला था रिविन बांदनी के लिए पर मैंने उसको यहाँ पर कि यहां पर हमारे पास तो यह सब होता भी नहीं था तो मैं सारी चीज़े देप को अगर हो रहा है तो कर रही हूं और करना ही चाहिए 26 जनवरी 15 अगस्त में तो आप लोग को हैपी इंडिपेंडेंडेंस डे जय बंदे मात्रम तो यहां पर बस मैं अपने घर की क्लीनिंग भी कर रही हूं और आज मैं आप लोको बता दो कुछ मुझे सामान भी निकालना है ऐसा जो कि अलग करना है अपे तो यही चीज़ा और शायद आज की ब्लाग में उनको दिखाऊंगी भी नहीं क्यूंकि मैंने जब उनके बात ही नहीं की कुछी को इनके साथ ब्लाग से नहीं किया को कहां से बताती मैं काम की वह हूँ आज वह मैं बता रही हूं पर यह बता सकते हूं कि उन्होंने मेरे से बुक्ल भी बात नहीं की है और मैंने की भी नहीं फिर एक रहता है ना चिड़ा रहे हैं गुस्सा कर रहे हैं तो फिर उन पर ही हावी होगी वो चीज इसलिए मैंने का रहने देते हाटाओ जाने दो और यहां पर मैं बता दू कि कल के लिए तो मैं दो जगाय मकाम दे हैं चान के दो चार लोग तो उनसे भी मैंने जता दी है अगर वहां पर कोई स्टॉलमेंट में कोई अच्छा सस्ता सा घर मिले हमको तो बताईएगा ता फिर हम वहां सिप्ट हो जाएंगे ऐसी सब मेरी बाते चल रही हैं कि कि जो अब हालात है हालातों को देखकर मैंने य मिरी के अकेले का फैसला है अभी अपर आप लोग को में पूछ रही हूँ कि आप लोग को सही लग रहा है ज़रूरा आज की आपकी राइक ही बहुत ज़्यादा जरूरत है कि मेरी परशानी को मैं तो समाझी रही हूं मुझसे बहतर आप समझ पाते हैं जितना भी समान यह थोड़ा बहुत रासन भी लेकर आई थी मैं तो वह सारे परट रही थी एक तरफ यहां पे मेरा कढ़ाई में कुछ बन रहा था मुझे इतना अभी नहीं पता कि क्या बन रहा है और मैं आप लोग को यह भी बता दू कि आप लोग पूछ रहते अभी हजबन आपकी कैसे हैं तो अभी तो भी ठीक है बैट मतलब ठीक मैं बोल सकती हूँ मैं तो यहीं बोलूँ कि है ना और मैं डिशन खा रहे हैं अभी दो दिन हुआ है वन वीक वाज चैक करा आना है धीरे-धीरे किसी बीचिछ में नॉर्मली धीरे धीरे आराम लगेगा ना एक दम से तो लगेग तो यहां पर मैं आप लोग को बता दूँ आपने इसके पहले यह मैट हमारे गर के बाहर लगी देखी होगी पर यह मैट अब मैं उनको घड़ी करके और रख दूंगी इनको वाश कर ली है मैंने अच्छे से और यहां पर बाजू मस्वर हुए थे अच्छा मैं उनके सामने UKार देखके हैं उसकां पर अथे तूशने लगता है जादा सोचने लगता है उसको सवावत से जिसाओ को और इस बाद बड़ी आई थी कि आप लोग मैं करेंहां के पीछे देखी होगी वहां पर हमने लगाई तो अब हम जहां पर रहेंगे तो इन सब को लेकर समान तो जाना ही होगा हमें तो मैं दीरे-दीरे से समीटा समीटी कर रही हूं अभी और जैसे कि आप लोग को मैंने बताया है कि अभी किते परसंट जाना है ना खोखे में भर रही हूं और ज्यादा तर मेरे पास खोखे हैं Amazon से जो भी पार सल आई हुए थे तो यहां पर मैं उन पर जमाते जा रही हूं ताकि क्या होगी बाद में हमें दिक्कत नहीं जाएगी प्रब्लम नहीं जाएगी अच्छा यहां पर मैंने कुछ अपने उपर से भी यहां पर भी समान निकल वाया था यह देखिए तो यह भी स सारी चीजेन में जमा रहें हूँ जो जरूरी चीज होगी वराम करके रलें एक लरही होगा रहामारी है जलान होगा मैंने कुर्सी में बोल दिया था आप बाहर बैठ जाओ और उन्हेंने यह सेलफोन पकड़ा हुआ था महीं भी आप लोगों को बता दू तो यहां पर मैं सारे जो बड़े बैग है खोके हैं उन्हें सो छोटा मोटा आइटम जो भी है वह उनको भरते जा रहे हैं अब लोगों से इतना ही कहना था तो चलिए अब हम आप लोगों से थोड़ी सी फेस टू फेस से बात करतें उसके बाद अपने वीडियो का आप सभी को मैं अभी ये बता दूँ अपनी पती की जो मेरे पती की हालत है और उनकी हालत को देखकर मैंने ये फैसला लिया है कि हम कहीं और रहने चले जाएंगे पर अभी तो मुझे मकान धूरना पड़ेगा है ना और एक तरफ मैंने ये भी देखा हुआ है कि यसे निगेटिवी चीज आती है न आपके हां जो आपके पुराना टूटा फूटा समानी ये सब अगर ज्यादा रखा रहता है तो आपके निगेटिवी चीज ज्यादा आती है तो उन्हीं सबकों में क्लीन कर रही थी और और शायद कुछ दिनों बाद ये थोड़े द का दर्याद फिर्रास से सोचे अब से मैंने नहीं पूछा की इनको क्या फ्रील हो रहा है क्या नहीं हो रहा इसे साब बातेगे जो होगा जैसा वो तो आप लोगों पता चले गई मैं आप लोगों लोगों से बाते का रहीं और शीप मुझे परेख रहा ।ुम्यस को of werde न नहीं था और सबसे जरूरी बात में आपको था तो कभी-कभी ना जिए जो ब्लॉग बनाते हैं हमारे बहुत काम की चीज़ है आपने देखा था कुछने पहले हमारे वाशिंग मसीन वाले सुधारने भी आये थे वह 15-20 दिन उनको हो गए आये वह हमसे एडवांस पैसे ले करीब 500-700 रुपए ले गए और बोले कि उसी कंपनी की वह चीज आएगी तो आप उनको एडवांस दे दिया अब जब हमने उनको एक हफ्ते के हमने उनको दे दिया चलो एक हफ्ते बाद वह आएंगे और वह मसीन बिल्कुर भी सुधार के निगा थे बोले कुछ प्रड़ लेत चलो होने चारा है हमने बोला भही आपने पैसे लें चैना की वह मुई हो फ्र वह बोला कि लिए अर्म 니 बिदी में करता हुए ऊप कोई वीड़ी नहीं नहीं करता है बस एक कहते हैं ना एक जबान में लगाम होती पूर हम उनके गई ही ने पर मैंने आपको ब्लॉग में शेयर किया था आप लोग जानते होंगे कि हमारे वाशिंग मसीन वाले भीजर सभरवान है अच्छा हूँ हमारे पास वीडियो था हमने उनको बोला देखिया हमारा इन्होंने बोला है और ऐसा कुछ करता है अच्छा हूँ कि हमने उनको क्लिप बनाया हुआ था और आप लोग से शेयर किया अगर मुवाइल में भी ऐसा कुछ कैद किये वो तो शायद वो डिलीट हो जाता पर वहां पर यूट्यूब में डाला था तो वो है तो यह सारे ल यह आप से अगले नेक्स ब्लॉग में और आपको यह मेरा फैसला सही लग रहा है गलत लग रहा है आप जरूर बताईएगा हम दूसरी जगे किराय से रहने जा रहे हैं हम यह घर खाली कर रहे हैं अभी मेरा खुद परशनल है मैं आप लोगों से पूछ रहे हैं क्यूंकि